Hello friends, welcome to car Aspire. Friends, अगर आप एक कॉम्पैक्ट एसयूवी देख रहे हैं और आपकी रनिंग ज़्यादा है लेकिन आपको रनिंग कॉस्ट भी कम रखनी है, तो जल्द ही टाटा की तरफ से आपके लिए एक नया अल्टरनेटिव अवेलेबल होने जा रहा है। हाँ फ्रेंड्स, और वो है tata punch icng, जिसको हमने देखा था ऑटो एक्सपो 2023 में। फ्रेंड्स, टाटा पंच की टेस्टिंग अभी पुणे में चल रही है और हाल फिलहाल में कई वेबसाइट पर इस गाड़ी की कुछ पिक्स लीक्स हुई थी, जिसमें कि जो स्टेपनी है वो डिक्की के नीचे प्लेस की हुई है, सेम जैसे ही हमने अल्ट्रोज में देखा था। फ्रेंड्स, थोड़ा हम सीएनजी के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहले क्या होता था कि कमर्शियल कार्स जो लोग यूज़ करते थे वो लोग सीएनजी लेना ज़्यादा प्रीफर करते थे, लेकिन टाइम के साथ जैसे जैसे पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ने लगी तो हमारे जैसे पर्सनल जो गाड़ी यूज़ करते हैं वो लोग भी सीएनजी कार की तरफ शिफ्ट होने लगे। लेकिन मारुति और हुंडई, ये जो दो कंपनियां थी, ये ज़्यादातर सीएनजी गाड़ियां प्रोड्यूस करती थी, लेकिन उसमें दिक्कत ये थी कि वो एक बड़ा सिलेंडर दे देते थे, जिसके कारण बूट स्पेस कुछ भी नहीं बचता था। लेकिन टाटा ने अभी टाटा अल्ट्रोज में, उसके साथ अभी आने वाली टाटा पंच में भी दो छोटे सिलेंडर प्लेस किए हुए हैं डिक्की में, उसके कारण डिक्की में काफ़ी स्पेस अवेलेबल है
सामान रखने के लिए। तो फ्रेंड्स, टाटा पंच के बारे में हम जान लेते हैं कि टाटा पंच की जो ऑन रोड प्राइसिंग रहने वाली है वो ऑलमोस्ट 7 to 10 lakh होगी। हम बात करेंगे इसके बूट स्पेस की, तो लीटर्स में अभी कुछ पता नहीं चला है, लेकिन बैग्स जो हम वीडियो में देख पा रहे हैं वो ऑलमोस्ट 4 to 5 bags हम इसमें रख पाएंगे। सीएनजी टैंक की अगर हम बात करेंगे तो वो सेम ही होने वाली है जो हमें टाटा अल्ट्रोस में देखने को मिला था, 10 kg या 60
लीटर्स। माइलेज की बात करेंगे तो वो भी हमें ऑलमोस्ट 27 से 30 के बीच में पर केजी इसका माइलेज मिलने वाला है। आने वाले फीचर्स की हम बात करेंगे फ्रेंड्स, तो टाटा ने सबसे अच्छी बात इसमें ये दी है कि वॉइस असिस्टेड सनरूफ दिया है, wireless charger, air purifier, leatherette seats, auto headlamp, rear AC vents, rear armrest और हरमन का बहुत ही अच्छा म्यूजिक सिस्टम दिया है, जिसका कि वॉल्यूम जो है मैंने खुद इसे ट्राई किया था, काफ़ी अच्छा इसका आउटपुट आता है। फ्रेंड्स, टाटा मोटर्स ने इस बार बहुत अच्छी बात की है कि टाटा अल्ट्रोस में भी और टाटा पंच में भी उन्होंने सीएनजी जो वेरिएंट है वो सभी वेरिएंट के साथ अवेलेबल करा के दिया है, जैसे कि बेस का Punch Pure, Punch CNG adventure, Punch CNG adventure with sunroof, Punch CNG accomplished, Punch CNG creative and Punch CNG creative S sunroof IRA, जिसमें कि कुछ कनेक्टेड फीचर्स होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट की बात करेंगे तो जो मैंने इसके वेरिएंट्स देखे हैं उसमें मुझे पंच CNG adventure ये सबसे वैल्यू फॉर मनी लगा है, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट आपकी ज़रूरत की सभी फीचर्स इसमें आ जाते हैं। और अगर आपको सनरूफ चाहिए तो आप इसके एस वेरिएंट के साथ आप जा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये सब था टाटा पंच के बारे में। इसकी ऐसी उम्मीद है कि जुलाई 2023 में ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी, ताकि ये गाड़ी compete कर पाएगी इसकी कंपटीटर Hyundai Exter के साथ, जो कि 10 जुलाई को लॉन्च होने वाली है। फ्रेंड्स, अगर आपके इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हो, कुछ कमेंट हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। Thank you for watching car Aspire.